Hey guys, welcome back to teams for in YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू करने वाले हैं dream11 Indian premier league का थर्टी सिक्स मैच जो कि मुंबई इंडियंस और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच खेला जाने वाला है दुबई क्रिकेट स्टेडियम यानी दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पे बेसिकली। तो इसके हम एक जो डिटेल में एनालिसिस, उसके बाद जो dream11 के कॉम्बिनेशन डिस्कस करेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहना, आपके लिए वीडियो में गिव अवे भी है, थोड़ा अलग हटके गिव अवे है जो कि फैंटेसी ट्रिविया होगा। सो सो, बस आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो। वेदर रिपोर्ट से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद आ, सारा कुछ जो है डिटेल में देखेंगे। तो पहला तो वेदर रिपोर्ट देख लेते हैं। एज ऑफ now rain के चांसेस नहीं है, टेम्परेचर भी ठीक ठाक है, 27 डिग्री अराउंड, ह्यूमिडिटी 28%, विजिबिलिटी 10 किलोमीटर, यानी ठीक ठाक है सब कुछ। ऑल सेट फॉर द एक uh, आप कह सकते हैं एक interesting battle, one more interesting battle जो कि हेड टू हेड ऑलरेडी एक मैच इनका हो चुका है। तो बेसिकली देखते हैं क्या कुछ होने वाला है। विकेट की अगर बात करूँ, दुबई एक फ्लैट सरफेस है, बहुत ज़्यादा तो नहीं, एक ऑन एन एवरेज अच्छे खासे रन बन जाते हैं, लेकिन देखते हैं कुछ ख़ास अगर कोई प्लेयर निकाल पाता है तो हो सकता है मे बी सेंचुरीज भी लगना यहाँ पे कोई बड़ी बात नहीं है, लग सकते हैं। नाइट मैचेस में हाँ यूजुअली लग सकते हैं, पॉसिबल है, लेकिन डे मैचेस में थोड़ा स्ट्रगल करते हैं बैट्समैन, ये आपको देखने को मिला है। लेकिन नाइट मैच है तो I guess कि कुछ ना कुछ एक, एक आधा प्लेयर का बड़ा स्कोर आपको देखने को मिलेगा, सेवेंटी एटी अराउंड जो भी हो सकता है वो स्कोर बन सकता है किसी एक प्लेयर के तरफ से। अभी वेन्यू स्टैट्स की बात करूँ तो टोटल 81 मैचेस खेले गए हैं इस वेन्यू पे। बैटिंग फर्स्ट करते हुए 34 टाइम्स टीम्स विन किया है, सेकंड बैटिंग करते हुए 46, यानी 81 में से 46, अच्छा खासा विन मार्जिन है सेकंड विनिंग में। लेकिन जो आप आईपीएल के मैचेस अगर ख़ास करके देखेंगे इस साल के जो मैचेस हुए हैं उनमें बैटिंग फर्स्ट टीम को थोड़ा ना थोड़ा एडवांटेज जो है ज़्यादा देखने को मिल रहा है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज टोटल 154 टू 160 के बीच ही है, तो ये आप जो है देख के चल सकते हैं। 160 के अराउंड जो है स्कोर बनेगा, इक्का दुक्का इधर उधर जो है कुछ भी ऊपर नीचे उन्नीस बीस हो सकता है। स्कोर पैटर्न पे ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पे देखिए मोस्ट रिसेंट मैच 177, 179 यानी चेस करती हुई टीम विन किया, और यहाँ पे देखिए 161, 148 यानी यहाँ पे डिफेंड करती हुई टीम विन किया, और यहाँ पे 167, 147 यानी डिफेंड करती हुई टीम, और यहाँ पे देखिए 158, 163 डे मैच है, चेज हो गया, और उसके बाद 169, 132 डिफेंड हो गया, डे मैच है। लेकिन उसके बाद है 201, 132 यानी डिफेंड करती हुई टीम, और उससे उससे पहला वाला मैच 196, 137 यानी डिफेंड करती हुई टीम, और फिर से डे मैच 178, 181 यानी चेज हो गया। अभी देखिए 164, 157 डिफेंड हो गया, और यहाँ पे देखिए 174, 137 यानी डिफेंड, और उसके बाद 201, 201 टाई, देन उसके बाद यहाँ से 175, 131 यानी यहाँ पे डिफेंड, और 206 और 109 यानी डिफेंड। तो टोटल यहाँ पे देखिए यहाँ पे 163 और 153 यानी डिफेंड। तो टोटल कुल मिला के डिफेंड करती हुई टीमें ऑलमोस्ट 70-80% विनिंग रेशियो है। और जहाँ पे भी चेज हुआ है वो या तो डे मैचेस हैं और या तो जो है यहाँ से अपोनेंट बिल्कुल ही धराशायी हो गए थे, इसी चलते जो यहाँ पे विन हुआ है। तो बेसिकली ये देखने को मिला और एक मैच टाई भी रहा था। तो ये यहाँ पे अभी तक के जो है लेखा जोखा है। बॉलर्स का परफॉर्मेंस क्या है लास्ट के चौदह मैचेस में, तो बात करते हैं 148 विकेट्स चौदह मैचेस में, यानी अच्छे खासे विनिंग जो है विकेट रेशियो के साथ जो है बॉलर्स चल रहे हैं। फर्स्ट इनिंग में जो है विकेट्स 62 और सेकंड इनिंग में 86, यानी सेकंड इनिंग में थोड़ा ज़्यादा विकेट्स गिर रहे हैं, इसीलिए because यहाँ पे चेज़ नहीं हो पा रहा है, तो इसीलिए जो विकेट गिर रहे हैं उसी की वजह से चेज़ नहीं हो पा रहा है। तो स्पिन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए जो एक छोटा सा ऑब्जर्वेशन है ये बता दूं कि पहला बात तो ये है कि पावर प्ले में चेस करते हुए बिल्कुल आपको विकेट नहीं खोनी, एटलीस्ट एक विकेट खोले कोई बात नहीं है, लेकिन जहां पे भी दो तीन प्लस विकेट गए तो आपका वहीं पे जो है चेस करने का 99% चांसेस घट जाता है। तो बेसिकली ये चाहिए जो भी टीम यहाँ पे टॉस जीतेगी, बैटिंग या बॉलिंग जो भी करेगी, जो भी चेस करेगा ना यहाँ पे, उसको चाहिए कि अपना पावर प्ले में चाहे रन कम बने लेकिन विकेट्स नहीं खोनी है। तो बेसिकली जब भी पावर प्ले में दो से ज़्यादा विकेट्स गई हैं उन्होंने उस मैच को हारा है। तो बेसिकली ये यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन और स्टैट था जो कि मैंने देखा कहीं पे, तो वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो ये एक छोटा सा जो है आपके लिए एक अलग से एक स्टैट या फैक्ट कह सकते हैं। विकेट्स जो है स्पिन को 52 और पेस को 96, यानी मोस्ट ऑफ द विकेट्स जो है वो डेढ़ सौ विकेट्स में से 100 विकेट के करीब करीब आप कह सकते हैं, लगभग अगर डेढ़ सौ का काउंट ले ले राउंड फिगर, तो आप कह सकते हैं कि 100 विकेट्स के करीब करीब आप यहाँ पे पेस का विकेट्स देखने को मिल सकते हैं। और स्पिन को जो यहाँ पे फर्स्ट इनिंग में 16 विकेट्स और सेकंड इनिंग में 36, यानी सेकंड इनिंग में ज़्यादा विकेट्स यहाँ पे स्पिन को देखने को मिल रहे हैं। और वहीं पे पेस को दोनों इनिंग में बराबर बराबर जो है विकेट मिल रहे हैं, 47 49, यानी दोनों इनिंग में ठीक ठाक जो है यहाँ पे पेसर्स करते हैं। इस वेन्यू के ऊपर प्लेयर्स का परफॉर्मेंस क्या है, तो एमआई की तरफ से Kieron Pollard 23 inning five five hundred and eighteen run thirty seven का एवरेज है। और उसके बाद Quinton de Kock four inning one forty run forty six point six seven का एवरेज। उसके बाद ईशान किशन एक ही इनिंग खेला था, 99 बनाए थे। तो बेसिकली ये है KXIP की तरफ से ज़्यादा मैचेस यहाँ पे खेले गए हैं, तो बेसिकली इनके स्टैट्स भी ज़्यादा हैं। के राहुल five innings two seventy three run sixty eight का एवरेज। उसके बाद क्रिस गेल जो कि यहाँ पे बहुत पीएसएल के वगैरह के मैच भी खेलते हैं, तो nine inning two hundred eleven run twenty three point four four का एवरेज। उसके बाद है यहाँ पे मयंक अग्रवाल five inning one seventy six run जिनका थर्टी फाइव का एवरेज है। Nicholas Pooran six inning one thirty six run forty five का एवरेज, जो कि एक not out inning, एक या दो not out inning थे। उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल, देखिए यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल का थोड़ा ऑब्जर्व करना क्या जो यहाँ पे पैटर्न निकल के आ रहा है। देखिए बहुत ही ख़राब जो यहाँ पे इनका परफॉर्मेंस है, साढ़े चौदह या पंद्रह का लगभग जो है एवरेज, तो बहुत ही ख़राब एवरेज है।
बॉलिंग सेक्शन से देखें तो बॉलिंग एमआई की तरफ से सिर्फ एक प्लेयर है जो कि तेरह बॉल में छः विकेट निकाले हैं किरण पोलार्ड ने। वहीं पे KXIP की तरफ से देखिए बहुत सारे बॉलर्स हैं, जिसमें से मोहम्मद शमी छः इनिंग छः विकेट, उसके बाद क्रिस जॉर्डन दस इनिंग दस विकेट, तो दोनों जो यहाँ से अच्छे खासे ऑप्शन है तो बिल्कुल रख सकते हो। <clears throat> एवरेज या स्ट्राइक रेट के मामले में देखेंगे तो थोड़ा यहाँ पे जो है आपको क्रिस जॉर्डन बेटर नजर आएंगे। Ravi Bishnoi four inning seven wickets, यानी बहुत अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस है। और साथ ही साथ देखिए मुरुगन अश्विन एक इनिंग तीन विकेट, दोनों लेग स्पिनर यहाँ पे बहुत अच्छा किया है। और ग्लेन मैक्सवेल ने भी ठीक ठाक किया है, स्पिनर्स का यहाँ पे ठीक ठाक जो है परफॉर्मेंस है। हार्डस विलियन जो कि अभी एज ऑफ now playing eleven का पार्ट तो नहीं है, और जिमी नीशम, ये भी जो यहाँ पे विकेट्स में देखने को मिलेंगे। वेन्यू की शॉर्ट लिस्ट अगर करके दे दूँ तो Kieron Pollard, K L Rahul, Mayank Agarwal, Quinton de Kock, Ravi Bishnoi, Ravi Ashwin, sorry Murugan Ashwin और जॉर्डन या मोहम्मद शमी में से कोई एक ले सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन क्रेडिट कितने हैं और आप जो है किन को प्रेफर करना चाहते हैं अपनी टीम में, तो आप जो है यहाँ पे उसके अकॉर्डिंगली ले सकते हो। दोनों जो है अप फ्रंट बॉलिंग कराने में मोहम्मद शमी ज़्यादा यहाँ पे अच्छे हैं और डेथ में बॉलिंग कराने में जॉर्डन अच्छे हैं। तो बेसिकली आप जो भी अपनी टीम स्ट्रैटेजी बना रहे हो उसके अकॉर्डिंगली जो है इनको पिक या ड्रॉप कर सकते हो। गेम प्रीव्यू आपके सामने है, देख लो खुद, मैं कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करने नहीं लगूंगा कि क्या होने वाला है या क्या कुछ हो सकता है। बस यहाँ पे जो रिप्लेसमेंट्स है वो बता दूँ। लास्ट मैच में नेथन कुल्टर नाइल को लाया गया था, तो देखते हैं इस मैच में इन्हीं के साथ जाते हैं या नहीं। अगर इन्हीं के साथ जाते हैं तो मे बी यहाँ पे जेम्स पैटिंसन फिर से जो है यहाँ से मिस आउट कर सकते हैं, वरना मे बी मैं मानता हूँ कि सेम प्लेइंग इलेवन के साथ जा सकते हैं। तो I guess कि सेम प्लेइंग इलेवन MI की तरफ से देखने को मिलेगा। की प्लेयर्स में से देखेंगे क्विंटन डीकॉक, रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह, ये इनके की प्लेयर्स में से होने वाले हैं। किंग्स इलेवन की तरफ से बात करता हूँ तो कुछ ज़्यादा नहीं, क्रिस गेल को ऐड किया गया था लास्ट मैच में और <clears throat> लगभग इन्होंने सारा कुछ तहस नहस कर दिया अपोनेंट को 53 के साथ। तो I guess कि सेम जो विनिंग कॉम्बिनेशन है उसी के साथ जो है यहाँ पे आगे बढ़ना चाहेंगे। की प्लेयर्स में से देखेंगे किंग्स इलेवन की तरफ से K L Rahul, Mayank Agarwal, Mohammed Shami. Mohammed Shami bowling से बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्रूशियल रहेंगे, ये आपको देखने को मिलेगा। अग्रवाल और राहुल तो फॉर्म में ही हैं, तो बेसिकली ये जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे। प्लेइंग इलेवन की बात करता हूँ तो MI की तरफ से क्विंटन डीकॉक और रोहित शर्मा, देन उसके बाद सूर्य कुमार यादव, ईशान किशन, किरण पोलार्ड, उसके बाद यहाँ से Hardik Pandya, Krunal Pandya, Rahul Chahar, Trent Boult, Jasprit Bumrah, Nathan Coulter Nile या मे बी यहाँ से फिर से पैटिंसन। तो बेसिकली ये दोनों में से कोई एक। किंग्स इलेवन की तरफ से बात करता हूँ तो K L Rahul, Mayank Agarwal, Chris Gayle, Pooran और यहाँ से मैक्सवेल, दीपक हुडा, जॉर्डन, शामी और रवि बिश्नोई, मुरुगन अश्विन, अर्शदीप सिंह। देखिए ये जो इनके स्पिनर्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पे स्पिन का थोड़ा ऑप्शन चाहिए तो दीपक हुडा भी प्रोवाइड कर सकते हैं, ग्लेन मैक्सवेल भी जो है यहाँ पे फिंगर स्पिनर्स हैं, तो बेसिकली इन, इन दोनों को भी यूज़ किया जा सकता है। पेसर्स में जॉर्डन है, शमी है और अर्शदीप सिंह है, तो बेसिकली बहुत अच्छा इनका पेस अटैक और जो है स्पिन अटैक है। तो बहुत ऑन पेपर बहुत सॉलिड लग रही है, टक्कर मिल सकती है MI को अच्छी खासी आज के मैच में किंग्स इलेवन की तरफ से। अभी बात करता हूँ यहाँ पे जो है जो ट्रिविया है बेसिकली इस मैच आपको बस इतना बताना है कि इस मैच में कुल मिला के कितने रन बनने वाले हैं। तो बेसिकली दोनों साइड से मिला के कितने रन बनेंगे, टोटल ओवरऑल रन्स कितने बनेंगे वो आपको बताना है। जो भी सही आंसर होगा पहला प्रिडिक्ट करेगा, अनएडिटेड आंसर होना चाहिए, उसको जो है दो सौ रुपये का गिव अवे। telegram Channel पे TEAMS4WIN Search करके ज्वाइन कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहाँ पे अनाउंस हो जाएगा। यूज़ करना हैशटैग एम आई और K X I P, hashtag dream eleven I P L. कोशिश करना, यूज़ करने की मैंडेटरी नहीं है, कोशिश ज़रूर करना। लास्ट ट्रिविया के विनर्स telegram पे मिल जाएंगे, तो फटाफट वहाँ पे ज्वाइन कर लो, वहीं पे जो है विनर्स और जो आंसर है वो भी वहीं पे रिवील होने वाला है। ठीक है, अभी बात करते हैं टीम्स का फॉर्म क्या है। तो बेसिकली टीम्स का फॉर्म देखेंगे, एम आई बहुत आगे है as compare to Kings Eleven Punjab. अभी ये सेकंड पोजीशन पे है एम आई और यहाँ पे किंग्स इलेवन पंजाब जो है वो आठवें पोजीशन पे है। तो बेसिकली ये एक आपको बहुत बड़ा डिफरेंस बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिल सकता है। तो यहाँ से मुंबई का जो मोस्ट रिसेंट मैच है वो देख लेते हैं, जो कि शेख जायद स्टेडियम पे खेला गया था अगेंस्ट के के आर, चेस करते हुए विन किया था। लेकिन इस वेन्यू पे जो एक मैच इनका खेला गया, एक या दो मैचेस ही इन्होंने यहाँ पे खेले हैं, तो बेसिकली वो देख लेते हैं। तो ये मैच है दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पे अगेंस्ट आरसीबी। तो 201 201 ड्रॉ हो गया था और इस मैच को जो ये सुपर ओवर में जाके इन्होंने हारा था। तो बेसिकली ये देख लो, और उससे पहला वाला मैच यहाँ पे कोई नहीं है, एक ही मैच यहाँ पे खेला गया इनका। और किंग्स इलेवन की तरफ से देखते हैं तो बेसिकली इनका जो मोस्ट रिसेंट मैच है वो शारजा क्रिकेट स्टेडियम पे आया है, आरसीबी और KXIP 177 और अगेंस्ट आरसीबी आया था 171 177, यानी चेस करते हुए विन किया। यहाँ पे बैटिंग में राहुल, मयंक और यहाँ से क्रिस गेल के टॉप ऑर्डर से रन्स, और बॉलिंग सेक्शन में शामी के दो विकेट और मुरुगन अश्विन के दो विकेट, और यहाँ पे अच्छा खासा बिश्नोई ने भी कंट्रीब्यूट किया था जो है यहाँ पे जो है मोमेंटम को बनाने में। दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पे इनका जो मोस्ट रिसेंट मैच है वो हुआ है अगेंस्ट यहाँ से सनराइजर्स हैदराबाद। सो बेसिकली ये मैच को इन्होंने हारा है, जो कि चेस करते हुए हारा। 201 का टोटल बहुत बड़ा टोटल था जिसको चेस करते हुए हारा है। निकोलस पूरन का अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन था, उसके अलावा कहीं से भी टॉप ऑर्डर में जो है यहाँ से आपको स्कोर देखने को नहीं मिला, इसी वजह से जो है हारे हैं, because इनका टॉप ऑर्डर जब भी चलता है ये अच्छा करते हैं, जब भी टॉप ऑर्डर नहीं चलता वो कुछ खास नहीं कर पाते। आप यहाँ पे देखिए टॉप ऑर्डर बेशक चला, लेकिन यहाँ पे सी एस के ने इस मैच को 10 विकेट से चेस किया, ये एक बहुत बड़ा यहाँ पे इनके लिए हिट बैक था। उसके बाद जो इनका मैच इस वेन्यू पे हुआ है वो देखिए, यहाँ पे दो मैचेस हैं, जहाँ पे अगेंस्ट आरसीबी एक मैच है जो कि दोनों इसी वेन्यू पे खेले गए थे, तो आरसीबी के अगेंस्ट दोनों मैचेस इन्होंने विन किए हैं। और जो यहाँ पे राहुल का एक हंड्रेड था, उसके अलावा यहाँ पे आप कंट्रीब्यूशन सबका देख सकते हैं, मुरुगन अश्विन के तीन विकेट और रवि बिश्नोई के तीन विकेट। तो ये मैं कह रहा था इस वेन्यू पे इन दोनों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है ओवरऑल अगर देखा जाए।
उससे पहला वाला मैच अगेंस्ट डीसी इस वेन्यू पे जो कि हारा है, चेस करते हुए हारा है, तो बेसिकली चेस करते हुए मतलब वही सुपर ओवर गया था तो उसके बाद जो है हारे हैं, तो उसमें जो है यहाँ से मयंक अग्रवाल का अच्छा कंट्रीब्यूशन था। तो चलिए अभी बात करते हैं हेड टू हेड की। ओवरऑल हेड टू हेड में 25 मैचेस खेले गए हैं दोनों टीम्स के बीच, जिसमें से एमआई ने 14 मैचेस विन किए हैं और किंग्स इलेवन पंजाब ने 11। तो देखिए जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे ऑन पेपर देखा जाए तो किंग्स इलेवन बहुत सॉलिड है, लेकिन उस दिन पे जब इन पर्टिकुलर अगर कोई दिन अगर आप उठा के देखेंगे तो उस दिन जो है छोटे मार्जिन से ही सही लेकिन हारे हैं, तो उसी वजह से जो है ये इनका जो है बैक स्पेस रहा है। उसके अलावा देखा जाए तो ऑन पेपर बहुत सॉलिड है और टक्कर भी देते हैं, ऐसा नहीं कि बिल्कुल जो है वे वन साइडेड मैच कर देते हैं, ऐसा नहीं है, बिल्कुल टक्कर देंगे। इस मैच में भी मैं होप करता हूँ कि बहुत अच्छी जो है जो एक टक्कर देखने को मिलेगी। बैटिंग फर्स्ट करते हुए एमआई के छः विन्स आए हैं और बैटिंग सेकंड करते हुए आठ विन्स। KXIP के बैटिंग फर्स्ट करते हुए सात विन्स और यहाँ पे चेस करते हुए चार विन्स। तो बेसिकली एम आई चेज अच्छा करती है, KXIP डिफेंड अच्छा करती है, तो ये आपको देखने को मिल रहा है। ओवरऑल एम आई अच्छा है, देखा जाए तो छः आठ से जो है यहाँ से बहुत अच्छा रेशियो है दोनों इनिंग में, आ, लेकिन KXIP भी कहीं पीछे नहीं है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में हाँ थोड़ा जो है डिफरेंशिएट आप कर सकते हैं। इस वेन्यू पे कोई मैच नहीं हुआ है तो बेसिकली कोई यहाँ पे डेटा अवेलेबल नहीं है। मोस्ट रिसेंट छः मैचेस मैंने अपडेट कर दिए हैं, तो बेसिकली देख लो जो मोस्ट रिसेंट मैच है वो 2020 अक्टूबर वन को हुआ था, जो कि एम आई ने 191 बनाया, जिसको चेज करते हुए किंग्स इलेवन पंजाब 143 तक ही रीच कर पाए। और यहाँ पे इस मैच को जो है 48 रन से जो है एम आई ने विन किया था। और कंट्रीब्यूटर्स में देखिए सारे प्लेयर्स के आप नाम यहाँ पे देख सकते हैं वन बाय वन। और उससे पहले वाले छः जो पाँच मैचेस है 2015 और 18 वाले सारे मैंने यहाँ पे अपडेट कर दिए हैं। 2017 तक के शायद मैंने यहाँ पे मैचेस अपडेट कर दिए हैं, तो देख लो। प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस, प्लेयर के इनिंग वाइज अगर प्लेयर्स का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो जो भी न्यू वाला सेक्शन आपको देखने को मिल रहा है ये नया एडिशन है, तो इनिंग वाइज भी मैंने डिवाइड कर रखा है। तो बेसिकली आपको बस देखना है, उसके बाद अपना जो भी आप डिसीजन लेना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंगली आप ले सकते हैं। मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा कि ये प्लेयर जो है ऐसा कर रहा है वैसे कर रहा है। रोहित शर्मा फर्स्ट इनिंग में अच्छा स्कोर है, ये बेसिकली एक पॉइंट था। Ishan Kishan first inning second inning हर हमेशा कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। जसप्रीत बुमराह के दोनों इनिंग में विकेट्स हैं, लेकिन बंच ऑफ the wickets जब भी लिए हैं वो सेकंड इनिंग में ही लिए हैं। ये आपको थोड़ा ख्याल रखना कि एक विकेट के लिए रूट कर रहे हो, फर्स्ट इनिंग में एक विकेट से ज़्यादा कभी नहीं लिया, लेकिन सेकेंड इनिंग में दो तीन करके ही विकेट्स लिए हैं। उसके अलावा अभी देखते हैं किंग्स इलेवन की तरफ से क्या है। तो के एल राहुल दोनों इनिंग में ठीक ठाक स्कोर है, एक बार तो हंड्रेड है और एक बार नाइन्टी फोर का स्कोर, तो दोनों इनिंग में अच्छा बहुत हैवी स्कोर किया हुआ है दोनों इनिंग में। क्रिस गेल दोनों इनिंग में अच्छा परफॉर्मेंस है, स्पेशली फर्स्ट इनिंग में बहुत अच्छा केयरलेसली जो है ये खेलते हैं, फियरलेसली खेलते हैं बेसिकली, तो उस टाइम पे बहुत अच्छा कर पाते हैं। मयंक अग्रवाल सेकंड इनिंग में अच्छा स्कोर है। देन उसके बाद यहाँ से बात करूँ तो कॉट्रेल और उसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल कुछ खास नहीं है इस वेन्यू पे भी रिकॉर्ड और हेड टू हेड में भी कुछ बढ़िया रिकॉर्ड तो है नहीं। उसके अलावा मोहम्मद शमी के विकेट्स हैं, ये ज़रूर है, फर्स्ट सेकंड दोनों इनिंग कभी भी बॉलिंग कराई, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। मुरुगन अश्विन और यहाँ से मुरुगन अश्विन और रवि बिश्नोई दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे और इनके फर्स्ट फर्स्ट इनिंग में विकेट्स हैं। हेड टू हेड में लीडर्स की बात करते हैं तो अपडेटेड तो नहीं है, लेकिन कीरोन पोलार्ड उन्नीस में यहाँ पे चार सौ चौंसठ रन बना चुके हैं। रोहित शर्मा सोलह इनिंग में तीन सौ चौवालीस रन, उसके बाद के राहुल चार इनिंग दो सौ यहाँ से उनासी रन, उसके बाद यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल आठ इनिंग दो सौ आठ रन, क्रिस गेल चार इनिंग एक सौ इकहत्तर रन, उसके बाद Hardik Pandya seven inning one thirty one, उसके बाद यहाँ से सूर्य कुमार यादव फोर इनिंग हंड्रेड एंड सिक्सटीन। तो एवरेज वाइज देख लो कौन सा प्लेयर आपके लिए बेटर रहेगा। तो एवरेज वाइज देखूंगा तो यहाँ से के एल राहुल का तो बहुत बढ़िया एवरेज है, लेकिन अपडेटेड नहीं है, तो यहाँ पे अराउंड सिक्सटी, सिक्सटी सेवेंटी का एवरेज है इनका। लेकिन उसके अलावा हटा के बोलूँ तो यहाँ से क्रिस गेल बहुत अच्छा एवरेज है, उसके बाद कीरोन पोलार्ड बहुत अच्छा एवरेज है, रोहित शर्मा का कुछ खास नहीं है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है वैसे अगर देखा जाए हेड टू हेड में। और उसके अलावा सूर्य कुमार यादव बहुत बढ़िया पिक मैं कहूँगा इस मैच के लिए, ये बहुत बढ़िया आपके लिए पिक बन सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन से जसप्रीत बुमराह दस इनिंग बारह विकेट, उसके बाद मिचेल मैक्लेनेगन आठ इनिंग दस विकेट, उसके बाद कीरोन पोलार्ड बारह इनिंग पाँच विकेट, मोहम्मद शमी दो इनिंग पाँच विकेट। तो बेसिकली ये थे। हेड टू हेड में देखते हैं प्लेयर्स ने अपने हेड टू हेड में क्या किया हुआ है। तो मैचअप्स में देखेंगे सूर्य कुमार यादव मुरुगन अश्विन चौदह बॉल में आठ रन बना के दो बार आउट हो चुके हैं सूर्य कुमार यादव अगेंस्ट मुरुगन अश्विन, तो ये एक इनके अगेंस्ट जो है इनको स्ट्रगल करते हुए देखने को मिल सकता है। Quinton de Kock Mohammed Shami बारह बॉल बीस रन और एक बार आउट कर चुके हैं मोहम्मद शमी इनको। कीरोन पोलार्ड शेल्डन कोटरल दो बार आउट हो चुके हैं अट्ठारह रन दे के तेरह बॉल में। तो बेसिकली ये जो है यहाँ से एक बड़ा आप बैटल कह सकते हैं। कॉटरल तो एज ऑफ नो playing11 का पार्ट नहीं है। ग्लेन मैक्सवेल जसप्रीत बुमराह तेईस बॉल में तीस ही रन बनाए हैं और यहाँ पे चार बार आउट हो चुके हैं। तो ये देखिए हेड टू हेड में ना रिकॉर्ड अच्छा है, ना इनका इस वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है, ना अगेंस्ट जसप्रीत बुमराह या कोई भी अच्छा प्लेयर के अगेंस्ट जो इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। तो मैं यहाँ पे सजेस्ट करूँगा आज के मैच में कुछ खास इंपैक्ट तो नहीं डाल पाएंगे मैक्सवेल, हाँ लेकिन उल्टा भी हो सकता है बिकॉज हर हमेशा स्टैट्स सही नहीं होते, because a particular day on a particular day player का क्या माइंडसेट है, प्लेयर का क्या अप्रोच है और उसके ऊपर कितना प्रेशर है, ये सब कुछ भी जो है अलग एक चीज़ है जो मैटर करती है फैंटेसी के लिए। बस इतना सजेस्ट कर सकता हूँ कि ग्रैंड लीग्स के एक आध टीम में ट्राई कर लो अगर हो सके, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा प्रीफर तो नहीं करूँगा बिकॉज हिस्टोरिकली अगर फेल हुए हैं तो हो सकता है वो रिपीट भी हो या उसका उल्टा भी हो सकता है। पॉसिबिलिटीज़ हैं, बस यही कर सकते हैं। प्रिडिक्शन करना अलग बात है और जो है वो एग्जैक्टली बताना वो इम्पॉसिबल है, नियर टू इम्पॉसिबल या इम्पॉसिबल ही आप कह सकते हैं। ग्लेन मैक्सवेल अगेंस्ट कृणाल पांड्या एक बार इनके अगेंस्ट भी आउट हो चुके हैं। उसके अलावा मयंक अग्रवाल और कृणाल पांड्या वाला बैटल सोलह बॉल में बत्तीस रन जरूर बनाए हैं मयंक अग्रवाल ने, लेकिन एक बार आउट भी कर चुके हैं कृणाल पांड्या। स्मॉल लीग्स के लिए कैप्टन या vice captain K L Rahul, Rohit Sharma, Mayank Agarwal, Quinton de Kock में से किसी को भी बना सकते हो टॉप ऑर्डर बैट्समैन में से। इवन क्रिस गेल का नाम भी ऐड कर लो, लेकिन सेफ एकदम मैं नहीं कहूँगा कि क्रिस गेल आपके लिए कुछ श्योरली बैंक रन्स दे के जाएंगे। ग्रैंड लीग में कीरोन पोलार्ड, ईशान किशन, मोहम्मद शमी, सूर्य कुमार यादव में से ट्राई करना जितना हो। मुंबई के फेवर में ही मैं ज़्यादा अपने जो है सजेशंस रख रहा हूँ, लेकिन जो है अगर एक आधा कॉम्बिनेशन आप जो है किंग्स इलेवन के फेवर में बना रहे हैं तो बिल्कुल आप बनाना, बिकॉज ग्रैंड लीग में कुछ अलग हटके करने पे ही आपको अच्छा रिवॉर्ड मिलता है। तो चलिए अभी बात कर लेते हैं dream11 team पे।
तो बेसिकली मैं आपको दो कॉम्बिनेशन शो करूंगा, जिसमें से जो पहला आपके स्क्रीन के ऊपर जो है कॉम्बिनेशन अभी शो हो रहा है, तो ये कॉम्बिनेशन है बहुत ही यूनिक, जहां पे मैं बहुत बड़ा रिस्क ले रहा हूं। थोड़ा जो है मेरा अजम्पशन है, थोड़ा मेरा जो प्रिडिक्शन है या जो भी आप मेरा गट फीलिंग जो भी कह सकते हैं, वो लग रहा है कि मेरे को रोहित शर्मा कुछ खास बहुत बड़ा इंपैक्ट तो नहीं डाल पाएंगे इस मैच में, तो इसीलिए मैं उनको ड्रॉप कर रहा हूँ। और उनके जगह मैं उनके जो क्रेडिट्स मेरे को जो है मेरे को अलो कर रहे हैं कि मैं सारे जो अच्छे प्लेयर्स हैं, जो कि क्वालिटी प्लेयर्स हैं, जो अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, उनको मैं ले लूँ। हाँ, क्रिस गेल की जगह अगर कोई और प्लेयर रखना चाहते हो, बिल्कुल आपके पास ऑप्शन है, रख सकते हो। निकोलस पूरन या कोई ईशान किशन की जगह अगर आप चेंज करना चाहते हो क्रिस गेल की जगह दूसरा स्वैप करके, तो ये चेंजेस आप कर सकते हो। वाइस कैप्टन में ज़्यादा मैं प्रीफर करूँगा सूर्य कुमार यादव के साथ जा सकते हो। कीरन पोलार्ड अच्छे रहेंगे अगर बॉलिंग कराते हैं तब अच्छे रहेंगे, वरना अगर बैटिंग से कंट्रीब्यूट करना है तो मे बी इनका नंबर आना बहुत मुश्किल है, बिकॉज ईशान किशन तक नंबर आना बहुत ही हार्ड है। उसके अलावा जो चार बॉलर मैंने पिक किए हैं वो बहुत ही क्वालिटी बॉलर्स हैं, तो इसीलिए जो अपने साइड्स की तरफ से बहुत अच्छे हैं, तो इसीलिए मैंने इनको पिक किया हुआ है। अभी जो टीम टू है जिसमें मैंने थोड़ा एक हद तक जो है मिक्सअप करते हुए सारा कुछ जो है कंट्रोल करने की कोशिश की। अब मोहम्मद शमी और जॉर्डन में से किसी एक को मैंने बताया था कि वेन्यू पे किसी एक को ले सकते हैं वेन्यू के स्टैट्स के बेस पे, तो मैंने यहाँ पे क्रिस जॉर्डन को प्रीफर किया और लगभग मेरा बॉलिंग कोर सेम रहेगा इस, इस चेंज के अलावा। मिडिल ऑर्डर यहाँ पे ऑलराउंडर से मैं बोलूँ तो ग्लेन मैक्सवेल को लिया हुआ है, नॉट फॉर दी मैं सेक फॉर दी एनी यहाँ से मिरेकल, बस मैं यहाँ पे लिया है इनको क्रेडिट सेव करने के लिए, और जो मेरे को क्रेडिट अलाउ कर रहे थे सारा कुछ लेने के बाद वो उस बजट में यही फिट बैठ रहे थे, तो इनको मैंने ले लिया है। उसके अलावा wicket keeping section almost same है, और यहाँ से बैटिंग सेक्शन से मैंने क्रिस गेल की जगह रोहित शर्मा को ले लिया है, उनको कैप्टन बनाया है। Vice captain Rahul Agarwal, de Kock और सूर्य कुमार यादव, ये सारे ऑप्शंस है। और बॉलिंग में से अगर सेफली जाना चाहते हो ट्रेंट बोल्ट, जसप्रीत बुमराह, ये आपके लिए सेफ रहेंगे। ग्रैंड लीग्स में एक आधा जरूर जो है मोर्गन अश्विन या बिश्नोई में से किसी एक को ट्राई कर लेना, डिपेंडिंग अपॉन जो कितना, कितना आप जो है उनके ऊपर ट्रस्ट करते हो। और जो है विकेट का एग्जैक्ट जो विकेट है वो यूज़ हो रहा है वो किसको ज़्यादा सूट कर रहा है वो आपको पिच रिपोर्ट पे पता चल जाएगा, बिकॉज बिश्नोई थोड़ा जो है वो जो बहुत स्पीड स्पीड बॉलिंग कराते हैं, और वहीं पे मुरुगन अश्विन की बात करूँ तो बहुत स्लो बॉलिंग कराते हैं। तो बेसिकली ये एक जो है मेजर डिफरेंस है दोनों का। तो देख लेना जो भी अपडेट्स होंगे उसके बाद रेगुलर अपडेट्स आपको बता दूं telegram पे मिल जाएंगे, तो फटाफट ज्वाइन कर लो। telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से ज्वाइन कर सकते हो या सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो। telegram पे आना है, सर्च करना है, उसके बाद ज्वाइन हो जाएंगे। तो बेसिकली ये था अपडेट और जो प्रीव्यू। आपको अगर वीडियो पसंद आए, इन्फॉर्मेशन कुछ भी अगर रत्ती बराबर भी अगर पसंद आई तो ज़रूर जो वीडियो लाइक कर देना, बिना लाइक करे जाना नहीं है, वरना देखना फिर कुछ ज़्यादा जीत नहीं पाओगे, ठीक है। तो वीडियो लाइक कर देना और उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, पहली बार विजिट कर रहे हो तो ऐसे ही डेटा एनालिटिकल वीडियो आपको जो है यहाँ पे मिलते रहेंगे इन फ्यूचर। तो ऑल पे सेट कर देना, बेल आइकन जो बन के आएगा ना घंटा, उसको ऑल पे ज़रूर सेट कर देना, बिकॉज फर्दर जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका पहला नोटिफिकेशन मिले और आके आप फटाफट जो है ग्रैंड लीग की टीम्स बनाने के लिए आपको हेल्प हो जाए। तो बस ये था अपडेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। telegram पे आ जाना, वहीं पे फर्दर जो भी अपडेट्स आएंगी वहीं पे आएंगी।